नमस्कार, आप देख रहे हैं Bihar झारखंड के सबसे बड़े YouTube news channel LiveCities को और मैं हूं आपके साथ प्रियांक सौरभ। Anant Singh के मामले को लेकर एक बड़ी खबर आ रही है कि Anant Singh की पत्नी Neelam Devi, जो कि कांग्रेस से प्रत्याशी भी रह चुकी है लोकसभा चुनाव में, अब वह इस मामले को लेकर राज्यपाल Fagu Chouhan से मिलने जा रही है। जी हां, सही सुना आपने, Fagu Chouhan से मुलाकात करेगी Neelam Devi और Anant Singh मामले को लेकर बातचीत करेगी। आपको बता दें कि पिछले दिनों Neelam Devi ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस किया था। उस दौरान उन्होंने लगातार सरकार पर यह आरोप लगाए थे कि सरकार उन्हें फंसा रही है और खास तौर पर वो Lipi Singh पर भी लगातार आरोप लगा रही थी। तो इस मामले को लेकर Anant Singh की पत्नी Neelam Devi अब Fagu Chouhan से मिलेंगी। तो 21 सितंबर के दिन 11 बजे Neelam Devi पहुंचेंगी Fagu Chouhan के पास। Fagu Chouhan जो कि Bihar के राज्यपाल हैं, उनसे मुलाकात करेंगी और Anant Singh मामले को लेकर बातचीत करेंगी। उस दौरान बंटू सिंह, जो कि Anant Singh के बेहद खास माने जाते हैं, लगातार इन दिनों कई खुलासे करते हुए नजर आ रहे हैं, वो भी मौजूद होंगे। Anant Singh के वकील भी होंगे साथ में। तो इस मामले को लेकर क्या कुछ बातचीत होती है, राज्यपाल Fagu Chouhan क्या कुछ कहते हैं, क्या कुछ उन्हें सांत्वना मिलता है, ये तो देखने वाली बात होगी। लेकिन यह एक बड़ी खबर है कि Anant Singh मामले को लेकर Fagu Chouhan से मिलने जा रही है Neelam Devi. आपको बता दें कि जब Anant Singh फरार चल रहे थे, उन्होंने कई वीडियोज जारी किए थे। इस दौरान भी वो कहते नजर आए थे कि वो पीएम मोदी और गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात करेंगे और इस संदर्भ में बातचीत करेंगे। वो भी लगातार यह आरोप लगाते रहे थे। Anant Singh भी लगातार यह आरोप लगाते रहे थे कि सरकार उन्हें फंसा रही है और साथ ही साथ जो Lipi Singh है उन्हें कई मामलों में फंसाने की कोशिश कर रही है। तो इसको लेकर वो लगातार कह रहे थे कि इस संदर्भ में वह केंद्र सरकार और केंद्र सरकार के जो मंत्री हैं अमित शाह, उनसे भी बातचीत करेंगे। लेकिन अब यह एक बड़ी खबर आ रही है Neelam Devi के तरफ से। Neelam Devi अब राज्यपाल Fagu Chouhan से मुलाकात करेंगी। 11 बजे का समय फिक्स हुआ है। 21 सितंबर के दिन Fagu Chouhan जो कि Bihar के राज्यपाल है, उनसे मुलाकात करने पहुंचेंगी Neelam Devi. इस दौरान Anant Singh मामले को लेकर बातचीत होगी। वो शिकायत करती हुई आई है, हमेशा से कहती आई है कि सरकार उन्हें फंसा रही है और जो लोकसभा चुनाव उन्होंने कांग्रेस के टिकट पर लड़ा था उसको लेकर उसका बदला लिया जा रहा है। तो तमाम आरोपों को लेकर वो Fagu Chouhan के पास पहुंचने वाली है। अब देखने वाली बात होती है कि आखिर इन सब मुलाकात के बाद क्या कुछ निकलकर सामने आता है। आप बने LiveCities के साथ। अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द सब्सक्राइब करें और हर छोटी बड़ी खबर को विस्तार से पढ़ने के लिए livecities.in पर जाएं। धन्यवाद।